कपड़े पर सीधी लकीरें और कोने सिलाई करना। आपने कागज़ पर सीधी लकीरें और कोने सिलाई करने का अभ्यास किया और सीखा। अब आप वही अभ्यास कपड़े पर कर सकते हैं। यह करने से आपको कपड़े पर सीधी लकीरें और कोने सिलाई करने का सच्चा अनुभव होगा। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप कर पाएँगे एक कपड़े के टुकड़े पर सीधी लकीरें और कोने खींचकर उसके सहारे से कपड़े पर सिलाई मशीन से ठीक तरह से सीधी सिलाई करना। अब हम सीखें उन उपकरण और सामग्रियों के बारे में, जिनके उपयोग से आप कपड़े पर खींची सीधी लकीरें और कोने के ऊपर सिलाई का अभ्यास कर सकते हैं। इसके लिए आपको स्निपर, पेंसिल, स्ट्रेट स्केल, कपड़ों के दो टुकड़े जिनका हर एक का माप 20 गुना बीस सेंटीमीटर हो की ज़रूरत पड़ेगी। अब हम देखें कि कैसे कपड़े पर खींची हुई सीधी लकीरें और कोने के ऊपर ठीक तरीके से सिलाई की जा सकती है। चरण एक, कपड़े के दो टुकड़ों को मशीन के प्रेसर फुट के नीचे रखें। एक अलग कपड़े पर सीधी लकीरें और कोने खींचें। अब जिस कपड़े पर सीधी लकीरें और कोने खींचे हों, उस कपड़े को दूसरे साधारण कपड़े के ऊपर रखें। दोनों कपड़ों के टुकड़ों को प्रेसर फुट के नीचे रखें और अधिशेष कपड़ा बाईं तरफ़ रखें। मशीन के प्रेसर फुट को उठाने के साधन को अपने दाहिने हाथ से नीचे की तरफ़ दबाइए और इस प्रकार कपड़े को प्रेसर फुट के नीचे स्थापित करें। चरण दो, कपड़े की पहली लकीर के ऊपर से सिलाई की शुरुआत करें। ट्रेडल चलाने का प्रारंभ करें और उसके साथ-साथ अपने दाहिने हाथ से मशीन की फ्लाईव्हील को अपनी तरफ़ खींचें। चरण तीन, ट्रेडल को लगातार चलाए रखें और कागज़ पर अपने दोनों हाथों से नियंत्रण रखें। ट्रेडल की चालन अपने पैर के ज़रिए जारी रखें।
कपड़े पर अपने दोनों हाथों से नियंत्रण रखें। सिलाई को ठीक से सिधाई में बैठाने के लिए सुई और प्रेशर फुट पर अपना ध्यान रखें। मशीन के चलने से फ़ीड डॉग अपने आप कपड़े को आगे बढ़ाएगा, लेकिन सिलाई ठीक लकीर में बैठाने के लिए सुई और प्रेशर फुट पर आपको ध्यान रखना ज़रूरी है। चरण चार, कोना पहुँचते ही सिलाई बंद करना और दूसरी सीधी लकीर के लिए कपड़ा घुमा लेना। खींची हुई लकीर के अंत तक पहुँचने से पहले ट्रेडल की स्पीड को ज़रा कम करके फ्लाई व्हील को रोक दें ताकि कोने तक पहुँचते-पहुँचते सुई रुक जाए। अपने दोनों हाथों का उपयोग करके कपड़ा घुमा लीजिए ताकि नई लकीर आपके सीधा सामने मौजूद हो। चरण पाँच, एक बार सीधी सिलाई पूर्ण होने के बाद अभ्यास दोहराइए। अब आप दूसरी लाइन सिलाई करने जा रहे हैं, तो पहली लाइन के लिए जो भी किया उसे दोहराइए। चरण छः, सिलाई करने के बाद धागे को पकड़ के रखिए ताकि धागा खिंच न जाए और बचे धागे को काट डालें। समचतुर्भुज के चौथी और अंतिम सीधी सिलाई संपूर्ण होने के बाद प्रेशर फुट को ऊपर करें। कपड़े को घुमाइए, प्रेशर फुट नीचे करें और आपने जो पहली सीधी सिलाई की उस पर पुनः दो तीन सिलाइयाँ करें। ऐसा करने से सिलाई अलग नहीं होगी। अब आप प्रेशर फुट ऊपर उठाइए, दोनों कपड़ों को साथ खींचें और अधिशेष धागा स्निपर से काट डालें। चरण सात, अभ्यास जारी रखिए जब तक सारे समचतुर्भुज पूरे न हो जाएँ। आप अभ्यास अन्य सारे समचतुर्भुजों में करते रहें जब तक अभ्यास पूर्ण न हो। अब हम प्रमुख कदमों का पुनर्विचार करें। चरण एक, कपड़े के दो टुकड़ों को मशीन के प्रेशर फुट के नीचे रखें। चरण दो, कपड़े की पहली लकीर के ऊपर से सिलाई का शुरुआत कीजिए। चरण तीन, ट्रेडल को लगातार चलाए रखें और कागज़ पर अपने दोनों हाथों से नियंत्रण रखें।
चरण चार, कोना पहुँचते ही सिलाई बंद करना और दूसरी सीधी लकीर के लिए कागज़ घुमा लेना। चरण पाँच, एक बार सीधी सिलाई पूर्ण होने के बाद अभ्यास दोहराइए। चरण छः, सिलाई करने के बाद धागे को पकड़ के रखें ताकि धागा खिंच न जाए और बचे धागे को काट डालें। चरण सात, अभ्यास जारी रखें जब तक सारे समचतुर्भुज पूरे न हो जाएँ। अब आपने कपड़े में सीधी लकीरें और कोने सिलाई करना सीखा। कपड़े में घुमावदार लकीरों में सिलाई सीखने के लिए हमारी अगली कक्षा लीजिए।